Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 19 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधित आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Who is the chairman of In Space? In Space के अध्यक्ष कौन है? ऑप्शंस मैं पढ़ देता हूँ, N Kalaiselvi, S Somanath, doctor Samir V Kamat या फिर डॉक्टर पवन कुमार गोयनका। तो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में आंसर कर दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। Which country hosted the 2022 Asia Pacific Economic Cooperation Summit? किस देश ने 2022 एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है थाईलैंड। आपको जानना चाहिए थाईलैंड के प्राइम मिनिस्टर प्रयुत चान ओचा, इन्होंने 2022 एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन यानी कि एपेक समिट को होस्ट किया है बैंकॉक में। और ये जो अपेक समिट हुई ये ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन है, इसका थीम है ओपन कनेक्ट बैलेंस। आपको जानना चाहिए इस समिट के लिए लोगो है चालोम। चालोम क्या है? ये एक एंशिएंट ट्रेडिशनल बैम्बू बास्केट है जो कि थाईलैंड में प्रोडक्ट्स या गुड्स को कैरी करने के लिए यूज़ की जाती है। अगर हम बात करें एपेक के बारे में तो इसका हेडक्वार्टर सिंगापुर में है। ये एक इंटर गवर्नमेंटल फोरम है जिसमें कि 21 मेंबर कंट्रीज़ हैं जो पैसिफिक रिम के तहत आती हैं और ये सभी कंट्रीज़ एशिया पैसिफिक रीजन में फ्री ट्रेड को प्रमोट करती हैं। एपेक की स्थापना 1989 में हुई थी। ग्लोबल पॉपुलेशन का 38% एपेक कंट्रीज़ में रहते हैं और ग्लोबल जो आपका ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है जीडीपी में 62% कंट्रीब्यूशन एपेक का है और ट्रेड में 48% इन अपेक कंट्रीज़ का है। आपको जानना चाहिए भारत अपेक का मेंबर नहीं है। हालांकि भारत ने अपेक की मेंबरशिप के लिए रिक्वेस्ट की थी, लेकिन अपेक के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने इंडिया को इस इस ग्रुप में ज्वाइन करने से अभी मंजूरी नहीं दी है, क्योंकि एक फैक्ट ये भी है कि जो भारत है वो पैसिफिक ओशियन को बॉर्डर नहीं करता है जैसा कि और कंट्रीज़ करते हैं। इस ग्रुप के बना ही ये उनके लिए है जो पैसिफिक ओशियन को के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, वो कंट्रीज़ हैं इसमें, लेकिन भारत ऐसा नहीं करता है, इसलिए भारत को अभी इसमें मंजूरी नहीं मिली है। हालांकि नवंबर 2011 में भारत को ऑब्जर्वर के तौर पर इस ग्रुपिंग में शामिल किया गया था। What is the theme for World Toilet Day celebration on nineteen November? 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस समारोह की थीम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, मेकिंग द इनविजिबल विजिबल। आपको जानना चाहिए वर्ल्ड टॉयलेट डे ये हर साल 19 नवंबर को मनाया जाता है। ये एक एनुअल इवेंट है, यूनाइटेड नेशंस द्वारा ऑब्जर्व किया जाता है साल 2013 से ही। और जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 6 है, water and sanitation for all by 2030, तो उसको भी ये फॉलो करता है ये डे। आपको जानना चाहिए वर्ल्ड टॉयलेट डे 2022 का थीम है मेकिंग द इनविजिबल विजिबल। तो ऐसा पीआईबी में दिया गया था। आप देख सकते हैं यहाँ पर fourth point, 2022 theme of the World Toilet Day is making the invisible visible. तो यहाँ पर गवर्नमेंट द्वारा जितने भी स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज हैं उनको ये सुझाया गया है कि आप सभी स्वच्छता रन इस इवेंट को कंडक्ट कीजिए ग्राम पंचायत लेवल पर वर्ल्ड टॉयलेट डे के दिन। What is India's rank in the climate change performance index CCPI 2023? जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है एट्थ। आपको जानना चाहिए यदि हम climate change performance index CCPI 2023 की बात करें तो भारत यहाँ पर एट्थ पोजीशन पे है आउट ऑफ 63, 63 पोजीशन में से एट्थ पोजीशन पर है, ये आपको जानना चाहिए। 2020 में भारत की रैंक नाइन्थ थी और 2021 और 2022 इन दोनों ही सालों में भारत की रैंक टेंथ थी, टेंथ पोजीशन पर था। ये जो रिपोर्ट है ये तीन इन्वायरमेंटल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस द्वारा पब्लिश की जाती है। इनके नाम German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क है। ये यूरोपियन यूनियन प्लस 59 कंट्रीज़ में क्लाइमेट परफॉर्मेंस को ट्रैक करते हैं। और आपको जानना चाहिए जो ये 59 कंट्रीज़ हैं प्लस यूरोपियन यूनियन को अगर हम ओवरऑल लें तो ये सभी जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है वर्ल्ड में उसमें 92% कंट्रीब्यूट करते हैं, शेयर करते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ देखिएगा, ऊपर लिखा हुआ है कि भारत ने एट्थ पोजीशन आउट ऑफ 63 और यहाँ पर केवल लिखा हुआ है कि ये कितने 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 देशों को लेता है, 59 कंट्रीज़ एंड यूरोपियन यूनियन, और ऊपर है 63। तो इस तरह से यहाँ पर 60 ही हो रहा है, 59 प्लस यूरोपियन यूनियन। तो देखिए आगे हम इस चीज़ को मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यों है।
अच्छा, साथ ही आपको देख, देखना चाहिए जो इसमें रैंकिंग्स हैं तो ये 14 इंडिकेटर्स पर बेस्ड होती हैं, जो कि जिसके लिए चार प्राइमरी कैटेगरीज हैं। एक तो है ग्रीन हाउस गैस एमिशन 40% इसका वेटेज रहता है, रिन्यूएबल एनर्जी 20% इसका वेटेज रहता है, energy use 20% and climate policy 20%। आपको जानना चाहिए ये रैंकिंग्स इस बेसिस पर आधारित रहती हैं कि कंट्रीज़ जो हैं वो 2030 तक जो उनका एमिशन है उसको हाफ करने के लिए कितने तत्, आ, मतलब उसको हाफ करने पर जो उनका एमिशन है उसको 2030 तक हाफ करने के लिए आ, कितने सही जा रहे हैं या फिर आ, कितने प्रतिबद्ध हैं। अब इंडिया की रैंकिंग अगर हम कैटेगरीज में बात करें तो ग्रीन हाउस गैस एमिशन के मामले में 9 है, रिन्यूएबल एनर्जी में 24 है और एनर्जी यूज़ में 9 है और क्लाइमेट पॉलिसी में 8 है। आपको जानना चाहिए इस रिपोर्ट में शुरू के जो तीन प्लेस हैं वो एम्प्टी हैं, क्योंकि कोई भी कंट्री उस स्तर पर परफॉर्म नहीं कर पाई है कि उन्हें शुरू के तीन स्थान दिए जाएं। अब आप समझे वहाँ पर 60 हो रहा था ना, 59 कंट्रीज प्लस यूरोपियन यूनियन, ठीक है, तो 60 हो रहा था क्योंकि तीन जो शुरू के प्लेस हैं वो खाली हैं, इसमें उनमें कोई कंट्री नहीं है, इसलिए वो 60 हो रहे थे और आउट ऑफ हमने 63 में से लिया है। तो अगर इसमें हम सबसे अच्छा परफॉर्म किसने किया है वो क्या है जो फोर्थ रैंक पर है डेनमार्क, उसके बाद फिफ्थ रैंक पर स्वीडन है, सिक्स्थ रैंक पर चिली है और सेवन्थ रैंक पर मोरक्को है। यूरोपियन यूनियन की अगर हम ओवरऑल बात करें तो ये नाइनटीन्थ पोजीशन पर है। देखिए यूरोपियन यूनियन में कई सारी कंट्रीज़ हैं, उनको अलग से भी रैंक किया गया है और ओवरऑल यूरोपियन यूनियन एक यूनिट की तरह, जैसे हम एशिया ले लेते हैं, है ना, ऐसे यूरोपियन यूनियन को एक यूनिट की तरह अगर मान के चले तो उसको नाइनटीन्थ रैंक दिया गया है। चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना यहाँ पर 51 पोजीशन पर है, ईरान सबसे लास्ट में है 63 पोजीशन पर। आपको जानना चाहिए यदि हम जी ट्वेंटी कंट्रीज़ की बात करें तो उसमें भारत ने सबसे बेहतर परफॉर्म किया है। भारत आठवें नंबर पर है, यूनाइटेड किंगडम ग्यारहवें नंबर पर है और जर्मनी सोलहवें नंबर पर है। वहीं जी ट्वेंटी में सबसे खराब प्रदर्शन सऊदी अरब का रहा है। तो ये जो लास्ट पैराग्राफ है ना, ये सबसे महत्वपूर्ण है। अगर ऐसा पूछ लिया जाए एग्जाम में कि जी ट्वेंटी कंट्रीज में सबसे बेहतर परफॉर्मेंस किसने किया है तो वो होगा भारत ने। Chief Election Commissioner of India Rajiv Kumar has been invited by Election Commission of which country as international observer for the forthcoming elections? Bharat के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार को किस देश के चुनाव आयोग ने आगामी चुनाव के लिए अंतर्राष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा नेपाल। तो जानिएगा जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं राजीव कुमार, इनको नेपाल के इलेक्शन कमीशन ने इनवाइट किया है कि आप हमारे देश में आइए, क्योंकि जो आगे आने वाले हमारे यहाँ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के इलेक्शंस हैं और प्रोविंशियल असेंबली के इलेक्शंस हैं उनमें आप ऑब्जर्वर के तौर पर जो है अपनी आ, मतलब अपनी इस अपनी उपस्थिति दर्ज कराइए। तो इंटरनेशनल ऑब्जर्वर के तौर पर उनको बुलाया है। आपको जानना चाहिए 20 नवंबर को इलेक्शंस है नेपाल में, फेडरल एंड प्रोविंशियल इलेक्शंस हैं, जिनके तहत जो यहाँ की फेडरल पार्लियामेंट है उसमें 275 मेंबर्स चुने जाएंगे। वहीं 7 प्रोविंशियल असेंबलीज की 550 सीट्स पर भी इलेक्शन होने हैं। आपको ये जानना चाहिए कि जो नेपाल की पार्लियामेंट है, फेडरल पार्लियामेंट जो है, ये बाई कैमरल फेडरल है और इसकी स्थापना 2018 में हुई थी। तो इसमें नेशनल असेंबली है एक हाउस और एक है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स, जैसे कि हमारे यहाँ राज्यसभा और लोकसभा। Which event started in Varanasi to rediscover, reaffirm and celebrate the age-old relationship between Tamil Nadu and Kashi? Tamil Nadu और काशी के बीच सदियों पुराने संबंधों को फिर से खोजने, पुष्टि करने और मनाने के लिए वाराणसी में कौन सा आयोजन शुरू हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, काशी तमिल संगमम या समागम। तो देखिए, काशी और तमिलनाडु के बीच में जो एक सेंचुरीज ओल्ड नॉलेज का और एंशिएंट सिविलाइजेशन लिंकेज जो है उसको रीडिस्कवर करने के लिए एक महीने तक चलने वाले 17 नवंबर से 16 दिसंबर तक चलने वाले काशी तमिल संगमम इस इवेंट की शुरुआत हो चुकी है वाराणसी उत्तर प्रदेश से। आपको जानना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इनिशिएटिव है, आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत ये इनिशिएटिव लिया गया है और एक भारत श्रेष्ठ भावना श्रेष्ठ भारत की भावना के तहत इस इनिशिएटिव को शुरू किया गया है। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी BHU और Indian Institute of Technology Madras, ये दोनों ही हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस इस इवेंट के लिए नॉलेज पार्टनर्स हैं। आपको जानना चाहिए इस इनिशिएटिव के तहत 2400 लोगों को तमिलनाडु से वाराणसी विजिट कराया जाएगा। इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। इंडियन रेलवेज ने 216 लोगों का एक ग्रुप जो है रामेश्वरम तमिलनाडु से काशी तक लाया है। इसके तहत आपको बता दें रेलवेज 13 स्पेशल सर्विसेज इस तरह की चलाएगी जिसके तहत लोगों को तमिलनाडु से काशी लाया जाएगा। 2592 ऐसे डेलीगेट्स हैं जिनको लाया जाएगा तमिलनाडु से Kashi. Which aerospace startup launched India's first privately made rocket Vikram S on a suborbital flight? किस एरोस्पेस स्टार्टअप ने उपकक्षीय उड़ान पर भारत का पहला निजी तौर पर निर्मित रॉकेट विक्रम एस लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, स्काई रूट एरोस्पेस। तो आपको जानना चाहिए 18 नवंबर 2022 की बात है, स्काई रूट एरोस्पेस इसने इंडिया का फर्स्ट प्राइवेटली मेड रॉकेट जिसका नाम विक्रम एस है इसको लॉन्च किया है। लॉन्च तो मतलब इसरो द्वारा किया गया है, लेकिन बनाया इसको स्काई रूट एरोस्पेस ने किया है। और इसके साथ 3 पेलोड्स भी जो है अटैच थे, उनको भी ऊपर भेजा गया है। सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा से इसने 89 किलोमीटर की हाइट अचीव की, जबकि टारगेट 80 किलोमीटर का था।
आपको जानना चाहिए इस रॉकेट का नाम जो विक्रम साराभाई रहे, इसरो के फाउंडर विक्रम साराभाई, उनके नाम पर रखा गया है, जिन्हें father of India space sector कहा जाता है। और इस इवेंट का नाम दिया गया है, इस नई शुरुआत का नाम दिया गया है प्रारंभ। आपको बता दें साल 2020 में जो स्पेस सेक्टर है उसको प्राइवेट प्लेयर्स के लिए खोल दिया गया भारत सरकार द्वारा। तो प्रारंभ इस ये जो नई स्टार्ट हुई है प्राइवेट सेक्टर की, इसका नाम दिया गया है प्रारंभ, यानी कि बिगनिंग। अच्छा, जो इसका प्रोपल्सन सिस्टम है जिसका नाम कलाम 80 है, इसको 15 मार्च 2022 को सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया था। आपको जानना चाहिए जो इसके साथ थ्री सैटेलाइट्स जो भेजी गई हैं उनमें से एक है Chennai based startup space kids, दूसरी है Andhra Pradesh based N space tech और तीसरी अर्मेनिया की है बजूम क्यू स्पेस रिसर्च लैब की। तो ये याद रखिएगा, एक विदेशी सैटेलाइट कहाँ की है, अर्मेनिया की। बाकी आपको जानना चाहिए स्काई रूट एरोस्पेस के CEO and co founder Pawan Kumar Chandana है। इसका हेडक्वार्टर्स हैदराबाद तेलंगाना में है। साथ ही आपको ये जानना चाहिए स्काई रूट विक्रम रॉकेट के तीन वेरिएंट्स डेवलप कर रही है। एक तो है विक्रम वन जो 480 केजी का पेलोड कैरी कर सकता है, दूसरा है विक्रम टू जो कि 595 केजी का कार्गो अपने साथ कैरी कर सकता है, और विक्रम थ्री है जो कि 815 केजी से 500 किलोमीटर लो इंक्लाइंड ऑर्बिट तक जो पेलोड है उसको कैरी कर सकता है। Who has been conferred with Deming award? Deming पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है एल गणेश। माफ कीजिएगा। आपको जानना चाहिए Rane group chairman L Ganesh, इनको प्रेस्टिजियस डेमिंग अवार्ड दिया गया है। किस लिए दिया गया है? टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट में कंट्रीब्यूशन के लिए, इसको प्रमोट करने के लिए। आपको जानना चाहिए थर्ड इंडियन है और ओवरऑल फिफ्थ पर्सन है जिनको ये प्रतिष्ठित सम्मान दिया गया है। आपको जानना चाहिए जो ये डेमिंग अवार्ड है ये उन इंडिविजुअल्स को दिया जाता है जिन्होंने टी क्यू एम यानी कि टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के क्षेत्र में काफ़ी अच्छा कार्य किया है, इसको प्रमोट किया है। डेमिंग प्राइज कमेटी द्वारा दिया जाता है। अच्छा, और भी ऑनर्स कुछ दिए गए हैं इंडियन ओरिजिन लोगों को, उनके बारे में भी आप जान लीजिए। एक तो इंडियन ओरिजिन पेडियाट्रिशियन है यानी कि शिशु रोग विशेषज्ञ हैं अंगराज खिल्लन, तो ये विक्टोरिया स्टेट से हैं। इनको 2023 Australian of the year award दिया गया है क्योंकि इन्होंने ऑस्ट्रेलियन कम्युनिटीज़ में हेल्थ केयर और हेल्थ एजुकेशन के तहत अच्छा कार्य किया है। वहीं इंडियन ओरिजिन सिख अमर सिंह, इनको New South Wales Australian of the year award दिया गया है क्योंकि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान इन्होंने फ्लड्स, बुश फायर, ड्रॉट में जो है यहाँ पर काफ़ी सेवा की थी।
Which country's highest civilian honor, Knight of the Legion of Honor, has been conferred to the President of IFCCI Sumit Anand? IFCCI के अध्यक्ष सुमित आनंद को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है फ्रांस। तो देखिए जो भारत में फ्रांस के एम्बेसडर हैं एमानुअल लेनिन, तो इनके द्वारा Chevalier de la Legion d'Honneur यानी कि Knight of the Legion of Honour ये सम्मान सुमित आनंद को दिया गया है, जो कि फाउंडर हैं इनसाइट ग्रोथ पार्टनर्स के और प्रेसिडेंट हैं Indo French Chamber of Commerce and Industry के। मुंबई में इनको, मुंबई में है। आपको जाना चाहिए इस अवार्ड के बारे में। ये जो अवार्ड है लीजन ऑफ ऑनर, ये हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जो फ्रांस सरकार द्वारा दिया जाता है आ, किसी भी देश के नागरिक को जिसने फ्रांस के लिए अपनी आउटस्टैंडिंग सर्विस दी हो। 1802 में इस अवार्ड को क्रिएट किया गया था नेपोलियन बोनापार्टे के द्वारा। Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation DICGC settled claims amounting to 8,516.6 crore rupees during 2021-22. What is the maximum deposit amount insured by the DICGC? Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation ने 2021-22 के दौरान 8,516.6 करोड़ रुपए के दावों का निपटान किया। DICGC द्वारा बीमित अधिकतम जमा राशि क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है रुपीज़ फाइव लैक्स। तो जानिएगा जो Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation है DICGC, तो इसने 2021-22 के दौरान बारह दशमलव नौ चार लाख डिपॉजिटर्स के आठ हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः करोड़ रुपए के जो क्लेम्स हैं उनको सेटल किया है। और अगर हम आगे इसमें बात करें, आपको जानना चाहिए जो DICGC है, ये जितने भी कमर्शियल बैंक्स हैं जिनमें कि जो फॉरेन बैंक्स की ब्रांचेस इंडिया में हैं, वो लोकल एरिया बैंक्स हो गए, रीजनल रूरल बैंक्स हो गए, स्मॉल फाइनेंस बैंक हो गए, पेमेंट्स बैंक हो गए, तो ये सभी DICGC की जो इंश्योरेंस स्कीम है इसके तहत इंश्योर्ड रहते हैं, इसके जो ग्राहक रहते हैं। अच्छा, जो नंबर ऑफ इंश्योर्ड बैंक्स हैं जो DICGC के साथ रजिस्टर्ड हैं ये 2040 हैं, अगर हम इकतीस मार्च 2022 तक बात करें तो। ये DICGC ने हाल ही में रिपोर्ट जारी किया, उसी के आंकड़े मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए जो 8,516 करोड़ रुपए के जो क्लेम्स सेटल किए हैं यहाँ पर DICGC ने, उनमें से पाँच हज़ार उनसठ करोड़ रुपए के जो क्लेम्स हैं वो लिक्विडेटेड एंड मर्ज बैंक के लिए किए गए हैं। वहीं तीन हज़ार चार सौ सत्तावन दशमलव चार करोड़ रुपीस के जो क्लेम हैं वो जो बैंक्स हैं जो कि RBI के ऑल इंक्लूसिव डायरेक्शंस के तहत रखे गए हैं तो उनके ग्राहकों के लिए किए गए हैं।
डीआईसीजीसी की अगर हम बात करें, आप सभी जानते हैं ये होली ओन्ड सब्सिडरी है आरबीआई की और बैंक डिपॉजिट्स पर इंश्योरेंस कवर प्रोवाइड कराती है। 2020 में डीआईसीजीसी ने डी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने डीआईसीजीसी द्वारा जो इंश्योर्ड सम है उसको बढ़ाकर पाँच लाख रुपए कर दिया गया था। और कब से इफेक्टिव हुआ ये पाँच लाख रुपए? ये आया चार फरवरी 2020 से। आपको जानना चाहिए डिपॉजिट इंश्योरेंस एक्ट 1961 ये एक जनवरी उन्नीस सौ बासठ को लागू हुआ था। India and which country has India and which country have signed four MOUs in areas of culture, wildlife and health. Bharat और किस देश ने संस्कृति, वन्य जीवन और स्वास्थ्य के क्षेत्र में चार समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है कंबोडिया। तो जानिएगा भारत और कंबोडिया ने चार एमओयू साइन किए हैं culture, wild life and health के क्षेत्र में। तो ये जो एमओयूज हैं ये साइन किए गए जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं जब जगदीप धनखड़ और कंबोडिया के प्राइम मिनिस्टर हुन सेन के द्वारा। किस दौरान? जो fortieth and forty forty first ASEAN summit जो अभी संपन्न हुई फ्नोम पेन कंबोडिया में, इस दौरान। अच्छा, ये आसियान समिट का जो एडिशन दिया हुआ है ना इन्होंने फोर्टी एंड फोर्टी वन, ये दोनों एडिशन जो है एक साथ ही करे गए हैं, चालीसवां और इकतालीसवां, ये आप याद रखिएगा। अच्छा, इसकी थीम जो रही आसियान 2022 जो समिट हुई, इसकी थीम रही आसियान एसीटी यानी कि एड्रेसिंग चैलेंजेस टुगेदर। साथ ही इसी दौरान नाइनटीन्थ आसियान इंडिया समिट 2022 भी कंबोडिया में हुई है। Which has implemented the Panchayats Extension to Scheduled Areas PESA Act to preserve the tribal population from exploitation. किसने जनजातीय आबादी को शोषण से बचाने के लिए अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत विस्तार अधिनियम को लागू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी मध्य प्रदेश है। तो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने यहाँ Panchayat extension to scheduled areas act इसको इम्प्लीमेंट कर दिया है, जिसका मकसद ये है कि जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उनको एक्सप्लॉइटेशन से बचाया जा सके और इसके लिए ग्राम सभा को, जो ग्राम सभा का इन्वॉल्वमेंट इन्वॉल्वमेंट है इस एक्ट में, उसको बढ़ाया जाए। तो देखिए यहाँ पर पैसा एक्ट के तहत जो ग्राम सभा है शेड्यूल्ड एरिया में उनको स्पेशल पावर्स दी गई है, जिसके तहत ये नेचुरल रिसोर्सेज को मैनेज कर सकती हैं ग्राम सभा। The SEBI has reduced the minimum holding requirement of real estate investment trust REITs units by sponsors to what percent from 25% at present? SEBI ने प्रायोजकों द्वारा real estate investment trust REITs इकाइयों की न्यूनतम होल्डिंग आवश्यकता को वर्तमान में 25 प्रतिशत से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है 15। तो capital markets regulator Securities and Exchange Board of India इसने रूल्स नोटिफाई किए हैं। किस लिए? जो रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है रीट्स, तो इसकी जो स्पॉन्सर्स हैं तो उनके पास मिनिमम होल्डिंग रिक्वायरमेंट कितनी होनी चाहिए, उसको 25 परसेंट जो कि फ़िलहाल है उससे घटाकर 15 परसेंट कर दिया है।
जो रीट्स यूनिट हैं, तो वो रीट्स यूनिट जो स्पॉन्सर के पास होनी चाहिए उसके लिए मिनिमम होल्डिंग रिक्वायरमेंट कितनी होगी, पंद्रह परसेंट होगी। आपको जानना चाहिए साथ ही सेबी ने जो सेपरेट रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट यानी कि इनविट के लिए, उसको भी डिसकंटिन्यू कर दिया है और ये एक जनवरी से लागू होगा दो हज़ार तेईस से। साथ ही इसने सेबी ने रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इंट्रोड्यूस किए हैं ताकि जो ये होते हैं ना ऑनलाइन बॉन्ड प्लेटफॉर्म्स होते हैं जो डेट सिक्योरिटीज़ सेल कर रहे हैं, तो उनके लिए भी कुछ रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इसने इंट्रोड्यूस किए हैं। इसने ये कहा है कि कोई भी पर्सन वो ऑनलाइन बॉन्ड प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर के तौर पर कार्य नहीं करेगा जब तक कि वो स्टॉक ब्रोकर के रूप में रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट प्राप्त नहीं कर लेता सेबी से। आइए आपको बात समझे, पढ़िएगा। No person would act as an online bond platform provider without obtaining registration certificate as a stock broker from SEBI. तो कोई भी person online bond platform provider के तौर पर कार्य नहीं करेगा जब तक कि वो सेबी से स्टॉक ब्रोकर का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट प्राप्त नहीं कर लेता। साथ ही इसमें ये भी बताया है कि अगर कोई person online bond platform provider के तौर पर कार्य कर रहा है और वो उसके पास रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी नहीं है, ठीक है, किससे पहले जो ये रूल सेबी ने अभी लाया है इससे पहले से जो कर रहा है, तो उसके पास तीन महीने तक का समय है कि वो अपने आप को रजिस्टर करा ले। तो इसके लिए सेबी ने एनसीएस रेगुलेशंस को अमेंड किया है और ये जो सेबी ने नया रूल बताया है कि रजिस्टर कराना पड़ेगा आपको, तो ये जो रूल्स हैं ये नौ नवंबर से लागू हो चुके हैं। तो नौ नवंबर से पहले से कोई पर्सन यदि इस तरह का कार्य कर रहा था बिना रजिस्टर्ड किए हुए, वो ऑनलाइन बॉन्ड प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर के तौर पर कार्य कर रहा था, तो तीन महीने तक कर सकता है, लेकिन उसको अपने आप को रजिस्टर कराना पड़ेगा। Drone delivery startup Tech Eagle has organised the world's first vaccine delivery for animal husbandry in which state? Drone delivery startup Tech Eagle ने किस राज्य में पशुपालन के लिए दुनिया की पहली वैक्सीन डिलीवरी का आयोजन किया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही answer option D Arunachal Pradesh है। तो आपको जानना चाहिए ड्रोन ड्रोन डिलीवरी स्टार्टअप है टेक ईगल, तो इसने ड्रोन की सहायता से वैक्सीन्स जो कि इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड द्वारा बनाई गई है इनको डिलीवर किया है animal husbandry department of Arunachal Pradesh को। तो ये जो ड्रोन गया है ये कांगकोंग से पगलाम तक गया है, उनतीस किलोमीटर की यात्रा इसने पूरी की। ये Noida based country Noida based company है टेक ईगल, और वर्ल्ड की फर्स्ट एनिमल वैक्सीन इसने ड्रोन की सहायता से ट्रांसपोर्ट की है, ऐसा इसका कहना है। और ड्रोन का नाम रहा वर्टिप्लेन एक्स थ्री।
आपको जानना चाहिए जो ये ड्रोन डिलीवरी सर्विस है ये टेक्निकल द्वारा जो पूरी की गई है, इसके लिए इसने अरुणाचल प्रदेश का जो एनिमल हस्बेंड्री डिपार्टमेंट है और ई वाई इनके साथ कोलेब्रेशन किया था। अरुणाचल प्रदेश जिसको land of dawn lit mountains भी कहते हैं, इसकी कैपिटल ईटानगर है और गवर्नर बी डी मिश्रा हैं, चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू हैं। Which bank has signed a 150 million euro loan agreement with the German Development Bank KfW for funding solar projects? किस बैंक ने सौर परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए जर्मन विकास बैंक KfW के साथ 150 मिलियन यूरो के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए SBI है। यहाँ आपको जानना चाहिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने 150 मिलियन यूरो का लोन एग्रीमेंट साइन किया है जर्मन डेवलपमेंट बैंक KfW के साथ, किस लिए? सोलर प्रोजेक्ट्स की फंडिंग के लिए। आपको जानना चाहिए 2015 में भारत सरकार और जर्मनी ने एक एमओयू साइन किया था जिसके तहत जो सोलर एनर्जी से संबंधित जो प्रोजेक्ट्स हैं तो उनके लिए फंडिंग प्रोवाइड कराएगा जर्मनी, लोन्स प्रोवाइड कराएगा। तो वन बिलियन यूरो का लोन प्रोवाइड कराएगा, इस तरह का एक एग्रीमेंट 2015 में साइन हुआ था। Who is the new head and vice president of Meta India business? Meta India business के नए प्रमुख और उपाध्यक्ष कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है संध्या देवनाथन। तो सोशल मीडिया जायंट मेटा, इन्होंने संध्या देवनाथन को भारत में जो मेटा का बिजनेस है उसकी नई हेड और वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किया है। आपको बता दें इससे पह, इससे पहले जो इस पोजीशन पर थे अजीत मोहन, इन्होंने यहाँ से एग्जिट कर दिया है। मेटा आप सभी जानते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम और व्हाट्सएप की मालिक है। मेटा के अनुसार आपको जानना चाहिए जो देवनाथन है इन्होंने 2016 में ये कंपनी ज्वाइन की थी और मेटा का जो सिंगापुर वियतनाम बिजनेस है उसको बिल्ड करने में भी इनका काफ़ी योगदान रहा है। आपको जानना चाहिए WhatsApp India head Abhijit Bose और Meta India director of public policy Rajiv Agarwal, इन्होंने भी हाल ही में कंपनी छोड़ दी है। Who has been appointed as a director on the Central Board of Reserve Bank of India by the central government? केंद्र सरकार द्वारा भारतीय रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है विवेक जोशी। विवेक जोशी जो कि department of financial services, ministry of finance, government of India में सेक्रेटरी हैं, इनको सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा आरबीआई को जो सेंट्रल बोर्ड है इसमें एज अ डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है संजय मल्होत्रा के बदले। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का जो डे टू डे अफेयर्स है उसको सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा गवर्न किया जाता है और ये जो बोर्ड है इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा reserve bank of India act के तहत अपॉइंट किया जाता है इस बोर्ड को। और जो भी Appointment होते हैं, जो भी नॉमिनेशन होते हैं, वो चार साल के लिए अमूमन किए जाते हैं। अगर हम इसका पूरा देखें कौन कौन आते हैं सेंट्रल बोर्ड में, तो देखिए ऑफिशियल डायरेक्टर्स आते हैं जिनमें कि फुल टाइम होते हैं गवर्नर, और चार से ज़्यादा डिप्टी डायरेक्टर, डिप्टी गवर्नर्स नहीं होनी चाहिए। वहीं नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स भी इसमें होते हैं, ऑफिशियल डायरेक्टर होते हैं, एक होते हैं नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर। इनमें कौन आते हैं? एक तो नॉमिनेटेड बाय गवर्नमेंट, गवर्नमेंट द्वारा नॉमिनेटेड होते हैं, टेन डायरेक्टर्स होते हैं अलग अलग फील्ड से और दो गवर्नमेंट ऑफिशियल होते हैं। अदर्स में देखें तो चार डायरेक्टर्स होते हैं जिसमें one each from four local boards होते हैं। Which state has launched Mission Vasundhara 2.0? किस राज्य ने मिशन वसुंधरा 2.0 लॉन्च किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है आसाम। फ्रेंड्स, अगर आपको सेशन अच्छा लगता है, समझ में आता है Current Affairs, तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और कई बार मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करता हूं कि आप वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ या फिर किसी ग्रुप में आप जुड़े हों। तो आसाम के chief minister doctor Himanta Biswa Sarma, इन्होंने वसुंधरा 2.0 इस प्रोग्राम को, इस मिशन को लॉन्च किया है गुवाहाटी में, जिसका मकसद ये है कि जो आसाम के जो नेटिव्स हैं, जो वहाँ पर शुरू से रहते हैं, उनको लैंड राइट्स प्रोवाइड कराना और जो स्टेट में जो बांग्लादेश ओरिजिन माइग्रेंट्स रह रहे हैं या फिर ऐसे लोग रह रहे हैं जिनकी नेशनलिटी वो एनआरसी पे डिपेंड करती है, उनको लैंड राइट्स नहीं दिए जाएंगे। इसके अलावा जो यहाँ के सीएम हैं हिमंत बिस्वा शर्मा, इन्होंने national generic documents registration system इसको भी लॉन्च किया, साथ ही ई स्टैंपिंग फैसिलिटीज़ भी शुरू की हैं। आसाम की बात करें, कैपिटल दिसपुर है और गवर्नर जगदीश मुखी हैं। यहाँ के अगर हम फेमस फेस्टिवल्स की बात करें, बिहू आप सभी जानते हैं, बैशागु, आली आई लिगांग, बाइको, रोंकेर, रजनी गाबरा, हरनी गाबरा और बोहागियो बिशु, अम्बुबाची मेला, ये बहुत महत्वपूर्ण है अम्बुबाची मेला, और जॉनबिल मेला, ये भी महत्वपूर्ण है। तो इनमें से भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं फेस्टिवल्स, याद रखिएगा। नॉर्थ ईस्ट के जितने भी फेस्टिवल्स हैं, फेयर एंड फेस्टिवल्स, ये काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, इनको आप जरूर पढ़िएगा। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर जानेंगे। Who is India's ambassador to Egypt? Ajit Gupte. Who is India's ambassador to Cambodia? Devyani Khobragade. Which agency launched digital Shakti 4.0? तो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, साइबर पीस फाउंडेशन और मेटा के साथ मिलकर। सबसे पहले 2018 में लॉन्च किया गया था इसे। India became India becomes the world's second largest producer of steel after China. Which city is set to host the third No Money for Terror conference on November 18 and 19? Answer is New Delhi. और थीम इसका रहा global trends in terrorist financing and terrorism. In reference to air travel, how do we better know the regional connectivity scheme of the Indian government? Answer is Udan. On which day the Press Council of India celebrated the National Press Day 2022 on the theme The Media's Role in Nation Building? Answer is 16 November. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखें। What is the length of India's coast line? How many total seats are there in the Israeli parliament Knesset?
Sri Manotsavam festival is celebrated in which state? Which insurer has recently launched Smart Wealth Advantage Guarantee Plan? On November 7, the government had approved issuance of which tranche of electoral bonds that went open for sale on November 9? फिर से दिखा देता हूँ। तो ये क्वेश्चन है, इनके आंसर आप दीजिएगा, पांच क्वेश्चन हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.